Hi everyone and welcome to Upna College. राज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, उन तीन टॉप वेबसाइट के बारे में, जो अगर आप एक प्रोग्रामर हैं, तो आपको डेफिनिटली जाकर उन पर प्रोफाइल बनानी चाहिए, उनको यूज करना चाहिए. बहुत सारे coders around the world in websites को रोज यूज करते हैं, अगर आप एक अच्छे coder हैं, जिसको at least 6-7 महीने हो गए हैं, आप एक developer हैं, तो आपको इनके बारे में जरूर पता होगा, या फिर अगर नहीं पता है, तो इसके बारे में हमें पता करना चाहिए. यह ऐसी websites हैं, जिन्होंने मेरी college journey को, मेरी coding journey को बहुत जादा smooth बनाया है, इन में से सबसे पहली website है stackoverflow.com, अब stackoverflow एक platform है online, जिस पर बहुत सारे coding के जो questions answers होते हैं, वो post के जाते हैं, काफी सारे developers around the world इस पर questions पोस्ट कर सकते हैं, जो भी उनको error आ रहा है, जो भी वो bugs face क अपनी internships के time पर, jobs के time पर, उसके बाद बहुत सारे लोग उन questions के हिसाब से उनके लिए answer दे सकते हैं, उन answers को upvote किया सकता है, downvote किया सकता है, तो अगर आप एक ऐसे coder हैं, जिसको frequently problems face कर रहे हैं, या फिर आप college के अंदर हैं, आपने आप project बना रहे हैं, जिसमें problems आती ह तो उस time पर अगर आप उन errors को search करेंगे इंटरनेट के ऊपर, तो शायद ही कोई ऐसा होगा जिसके top 5 searches में stack overflow ना आए, क्योंकि stack overflow बहुत जादा popular है, coding community में, उसके साथ-साथ, अगर मैं बात करूं कि मेरे internship जब चल रही थी Microsoft में, तो एक team थी, जो hollow lenses पर काम कर रही थी, एक कोई problem आती थी, जो शायद team के कोई developers answer नहीं कर पाते थे, तो वो stack overflow पर उसको post करके छोड़ देते थे, एक दो दिन में उनको उनकी problem के answers मिल जाते थे, तो इतना effective होता है, सिर्फ projects के लिए ही नहीं, अपने actual काम के लिए, internship के लिए, and stack overflow से basically आपको realize होता है कि coding community कितनी helpful है, क दूसरे की help कर रहे हैं, answers post कर रहे हैं, दूसरों की queries के लिए, and अगर रात में बैट कर आप, अगर आप कोई project बना रहे हैं, आपके friends नहीं जाग रहे हैं, उस time पर आपको कोई error आ रहा है, तो अगर आप जाएंगे, तो वो error किसीना किसीने पहले face किया होगा, और वो वहा बहुत सारे topics पर, and यह बहुत अच्छी quality के articles होते हैं, तो usually काफी सारे information, काफी सारे interesting topics, and even basic topics पर हमें articles वहाँ पर मिल जाते हैं, तो वो लोग जिन्हें पढ़ने से जादा सीखने को मिलता है, वो उस website को जाकर explore कर सकते हैं, and अगर हमें coder हैं, तो definitely हमें reading की habits ज़रूर बना तो तब आपको documentation पढ़ने की आदत हो, इसलिए उससे पहले थोड़ा सा हम blogs read कर सकते हैं, articles पढ़ सकते हैं, चीजे पढ़ कर सीख सकते हैं, तो medium.com पर काफी सारे topics के बारे में काफी अच्छे से explanation है, उस पर videos भी मिल जाते हैं, tutorials भी मिल जाते हैं, और आपके काफी सारे topics ब क्योंकि हमारे college के teachers, तो हमें पता है कितना अच्छा पढ़ाते हैं, उस टाइम पर कुछ समझ तो आता हैं, तो सारा का सारा सिफ articles पढ़ पढ़ के सिर्फ exam नहीं पास किया, उसके बाद हम दोनों नहीं ही एक रिसर्च पेपर पर काम किया, और successfully उसको पप्लिश किया, तो definitely इस website को हम चेक आउट कर सकते हैं, अगर हमें किसी चीज के बारे में read करके information लेनी है, तो especially artificial intelligence and machine learning जैसे topics, जिसमें theoretical और mathematically थोड़ा सीखना जादा important हो जाता है, थर्ड website जिसके बारे में हम सीख सकते हैं, जिस पर हम profile बना सकते हैं, और ऐसी website, जो शायद कोई भी अगर video बना तो वो इनसान इस website को miss नहीं कर सकता, वो है github.com, अब जिसको नहीं पता कि github क्या है, github एक ऐसा platform है, माली जैसे facebook है, तो github is the facebook for coders, जैसे facebook पर जाकर आप अपनी profile बनाते हैं, उस पर अपनी photos करते हैं, अपने बारे में लिखते हैं, वैसे ही github पर जाकर हम अपने पिर जैसे पर लिखते हैं, फोट पोस्ट कर सकते हैं, और उस पर हम upload करते हैं अपने projects, तो क्या होता है, हम track कर सकते हैं, projects के ताइम पर किस दिन हमने contribute कि, किस दिन हमने code किया, किस दिन नहीं किया, साध के साथ हमारी क्या progress चल रही है, क्या-क requis changes जा रहे है, रोज के रोज तो आपके साथ साथ अगर हम रेजुमे बनाते हैं इंटर्णशिप के लिए प्लेस्मेंट के लिए जॉब्स के लिए अपलाय करते हैं तो वहां पर हम प्रोजेक्ट का लिंक भी दे सकते हैं कोर साथ कीरीं के लिन प्रोजेक्ट के लिए प्रोजेक्स करें intelligence किया है । असली प्रोजेक्स हैं यह neste के साथ गेतृब ओपन सोस्के तो बहुत जादाल्पर में आग ऋधिकिस अथो गूर स्विच्ब करते हैं गोगल भी जरी सारी आज़िक्सें काफी सारे नोऑ करें GitHub पर hosted होते हैं, क्योंकि GitHub एक काफी open source vibrant community प्रोवाइड करता है, जिसमें लोग आकर आपके projects देख सकते हैं, और अगर आपको problems आ रहे हैं, तो उसमें आपकी help कर सकते हैं, साथ के साथ अगर आपको कोई नई technology सीखने हैं, किसी project पर काम करना है, तो आप किसी और के project को जा कर द पास करते हैं, उसको एक checklist लगा कर कहते हैं, कि हाँ ठीक है, एक कोड अच्छा है, साथ के साथ हम भी, जब senior developer बन जाते हैं, एक-दो साल का में experience हो जाता है, तो हम दूसरों का code पढ़ते हैं, और उसे review करते हैं, तो यह जो एक habit है, यह GitHub हमारे अंदर पहले से साथ के साथ, काफी सारे इसे interesting tutorials मिल जाते हैं, GitHub के ऊपर, काफी सारे इसे interesting codes मिल जाते हैं, या फिर, कभी-कभी open source एसे-से softwares मिल जाते हैं, तो बहुत जादा काम के होते हैं, हमारी day-to-day life में, तो यह थी हमारी तीन top websites, जो अगर हमें coder है, programmer है, तो definitely check out करें, क्योंकि यह हमारी coding journey, उसको काफी smooth बना देंगी, काफी सारे हमें resources मिल जाएंगे, बहुत चारी interesting चीजें हम कर पाएंगे तीनों को मिला कर, तो I hope कि इससे हमें कुछ सीखने को मिला, आज के लिए इतना ही, मिलते है नेक्स वीडियो में, till then keep learning and keep exploring